वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ मैं
लगातार जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। जय हिंद friends, welcome to success ek jid। और आज हम बात करेंगे Rekha जी की उस film के बारे में जो BOLD SCENES के कारण रोक दी गई थी और 10 साल के बाद उसे रिलीज़ किया गया था। तो आइए शुरू करते हैं। गुजरे ज़माने की मशहूर अदाकार Rekha ने दर्जनों ब्लॉकबस्टर फिल्मों में काम किया है। Rekha ने अपनी अदाकारी से करीब दो दशक तक लोगों को दीवाना बनाए रखा। अपने करियर में कई अवार्ड विनिंग film देने वाली Rekha की एक film ऐसी भी रही जिसे सेंसर बोर्ड ने BOLD SCENES के कारण 10 सालों तक अटकाए रखा। film अपनी तय रिलीज डेट से 10 साल बाद ही रिलीज हो पाई थी। Rekha ने 1970 से पहले अपने एक film में BOLD SCENE देकर सबको चौंका दिया था। BOLD SCENE के कारण film सेंसर कर दी गई थी। Rekha की film अनजाना सफ़र उन्नीस सौ उनहत्तर में रिलीज होनी थी। film में Rekha के अपोजिट थे विश्वजीत। इस film में Rekha को एक्टर विश्वजीत ने बेहद चर्चित किस भी किया था। किस के अलावा और कई scene को सेंसर बोर्ड ने बोल्ड बताते हुए रिलीज नहीं होने दिया। आगे चलकर film 10 साल बाद उन्नीस सौ उनासी में रिलीज हुई। रिलीज से पहले film में कुछ बड़े बदलाव भी किए गए थे। film का नाम भी बदलना पड़ा था। film do shikari के नाम से रिलीज हुई थी। तो ये थी Rekha जी की वो film जो BOLD SCENE के कारण रोक दी गई थी। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। और भी नई अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए। Thanks for watching and keep supporting. जय हिंद।
वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं।